शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। नागपुर ने कोरोना मरीजों का 1000 का आंकड़ा पार कर लिया है। सोमवार की सुबह आए नए नौ कोरोना मरीजों से संक्रमितों की संख्या बढ़कर 1014 तक पहुंच गई है। कोरोना के आंकड़े तेजी से बढ़ रहे हैं। कहा शहर में संक्रमितों की संख्या 300 थी और अब यही तीन गुना हो चुकी है, जिसे रोकने के लिए सामाजिक दूरी और जागरूकता जरूरी है। सिटी में अब कोरोना पॉजिटिव का आंकड़ा 1000 को पार कर चुका है। मिली जानकारी के अनुसार कुल पॉजिटिव की संख्या 1014 हो गई है। यह शनिवार को नौ सौ बहत्तर थी। रविवार को 29 की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। मेयो लैब की 14 रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जिसमें वीएनआईटी क्वारंटाइन सेंटर के 11 का समावेश है। ये सभी नायक तालाब बांग्लादेश के हैं। वहीं एक जूनी मंगलवारी, एक डोबीनगर और एक सतरंजीपुरा का है। देर शाम आई रिपोर्ट में चार अन्य पॉजिटिव आए हैं। एम्स से 11 रिपोर्ट पॉजिटिव आई। तो सोमवार की सुबह राजनगर से नौ, सात नायक तालाब, दो चंद्रमणि नगर और एम्स लैब से पाँच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जिसमें दो एसआरपीएफ और रवि भवन से तीन, एक आर्यनगर और एक एक झाड़ीवाला लेआउट रामेश्वरी और एक सावरबांधे हॉल हुडकेश्वर रोड से पॉजिटिव पाया गया है, जिससे अब शहर में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या 1014 पर पहुंच चुकी है। फिलहाल विविध अस्पतालों में कुल तीन सौ उनपचास पॉजिटिव भर्ती है और उनका उपचार किया जा रहा है। इनमें मेडिकल में एक सौ सैंतालीस तो मेयो में 150 और एम्स में 50, मिलिट्री हॉस्पिटल कामठी में दो का समावेश है। अब तक कुल अठारह हजार दो सौ बयासी नमूनों की जांच हो चुकी है। तो रविवार को कुल मिलाकर 448 स्वैब नमूनों की जांच की गई। सिटी में लॉकडाउन से छूट के बाद भारी लापरवाही देखने मिल रही है। बाजार परिसरों में भी भीड़ के अलावा दुकानों में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो रहा। लोगों में कोरोना का भय समाप्त सा दिखाई दे रहा है, जो काफी खतरनाक साबित हो सकता है।